नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। बात करेंगे लेंसेज की। अक्सर आपने देखा होगा कि लोग ये पूछते हैं कि आपने फिल्म किस कैमरे से शूट किया है, या अगर कोई फिल्म बनाने वाला हो उससे पूछा जाता है कि किस कैमरे से शूट करने वाले हैं। कभी भी लेंसेज के बारे में नहीं पूछा जाता है, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर कैमरा जान गए कि ये इन्होंने रेड पर शूट किया है, एरी पर शूट किया है, Arri Alexa का किस मॉडल पर शूट किया है, यानी एल एफ पर शूट किया है, ए सिक्सटी पर किया है, या मिनी पर किया है, या मिनी एल एफ पर किया है, इससे अंदाज लगाते हैं एरी के लिए। रेड के लिए भी अंदाज लगाते हैं कि अगर हीलियम पर हुआ है, मॉन्स्टर पर हुआ है तो यानी बहुत अच्छे लेवल पर शूट किया है। अगर ड्रैगन या एपिक पर हुआ है तो ठीक है, मिड रेंज के अच्छे कैमरे पर शूट हुआ है। यही सोनी वगैरह के कैमरे हैं जो छोटे लेवल के हैं तो उससे भी पता चल जाता है कि अच्छा इनका प्रोडक्शन वैल्यू क्या है। कभी भी लेंस के बारे में जानना नहीं चाहते, जबकि लेंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है। आप डीएसएलआर या मिररलेस पर ही चलिए, अगर आपका जो कैमरा है फिफ्टी थाउजेंड के रेंज का है, अगर उसका लेंस आपने डेढ़ लाख दो लाख का लगाया, यानी जिसका एफ स्टॉप बहुत अच्छा हो, ओपनिंग बढ़िया मिल रहा है, लो लाइट पर शूटिंग करने वाला हो, तो उसके जो लेंस की क्लियरिटी होगी वो अलग ही होगा। और वहीं आप बॉडी कितना भी कॉस्टली ले लीजिए और लेंस आप दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार का लगाइए जिसका जो एफ स्टॉप है वो फोर पॉइंट फाइव या फाइव पॉइंट सिक्स से ओपनिंग हो रहा हो, तो उसमें वो क्लैरिटी नहीं आएगी, क्योंकि उसके जो लेयर की कटिंग होती है, लेयर्स के जो अलग से जो इफेक्ट मिलते हैं वो अच्छा नहीं होता है। लोगों को यहीं पर समझना चाहिए कि हमको लेंस पर भी ध्यान देना चाहिए। तो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि इस समय जो टॉप लेवल के डीओपीज हैं या सिनेमाटोग्राफर्स हैं वो कौन से लेंसेज को प्रेफर करते हैं, किस लेंस से वो काम करना या शूट करना पसंद करते हैं, उसके बारे में बताएंगे पांच टॉप लेंस के बारे में। देखिए, सबसे पहला जो नंबर आता है वो है Cook s7i। देखिए, कुक का लेंस ऐसे ही सबसे ज़्यादा प्रचलित रहा है, क्योंकि कुक के लेंस ऐसे हैं जिसे लोग, जो उसकी घिसाई होती है, लेंस की कटिंग की जाती है, वो पूरा हैंडमेड होता है। उसके एक एक लेंस को बनाने में काफ़ी वक्त लगता है और उसके परफेक्शन ज़बरदस्त होता है। तो कुक का लेंस सभी जो सिनेमा लवर्स हैं, जो सिनेमाटोग्राफर अच्छे लेवल के हैं, जो जानते हैं कि हाँ लेंस का क्या महत्व है, वो कुक का लेंस पसंद करते हैं। s7i से पहले एस फोर आई था, वो भी बहुत बढ़िया लेंस था, लेकिन हम बात करेंगे s7i का कि इसमें क्या खास बात है। सबसे पहले तो जान लीजिए कि इसका लेंस की जो शुरुआत होती है वो 18 एम एम से लेके 300 एम एम तक के लेंसेज हैं और सब पर जो टी स्टॉप होता है, जैसे डीएसएलआर मिररलेस के जो लेंसेज होते हैं उसमें एफ स्टॉप होते हैं, ये चूंकि सिनेमा लेंसेज है इसलिए इसमें टी स्टॉप यूज होते हैं। ये सारे टी स्टॉप टू से 22 तक चलता है, यानी जो मैक्सिमम ओपनिंग होता है वो 2 का होता है और जो मिनिमम ओपनिंग होता है वो 22 का होता है और सभी लेंसेज में एक समान होता है। ऐसा नहीं कि जो टेली लेंस है उसमें ओपनिंग 2.8 से शुरू हो रहा हो, ऐसा नहीं। इस लेंस का जो माउंट होता है वो पीएल माउंट होता है, जो डेफिनेटली सब जगह एक्सेप्टेबल है और इसका जो क्लोज फोकस डिस्टेंस है, यानी लेंस से जो मिनिमम डिस्टेंस पर फोकस होता है कोई ऑब्जेक्ट, वो डिस्टेंस है 14 इंच से लेके 22 इंच के बीच में वेरी करता है। जैसे जैसे टेली लेंस यूज करते हैं वैसे वैसे इंचेस बढ़ते जाते हैं, यानी डिस्टेंस थोड़ा आगे की ओर खिसक जाता है। अदरवाइज इसका जो डिस्टेंस है वो काफ़ी अच्छा है, यानी 14 टू 22 में सारे लेंसेज का डिस्टेंस आ जाता है, जबकि दूसरे कई लेंस है जिसमें टेली लेंस करने पर 5 फीट तक का यानी 60 इंच तक के डिस्टेंस पर क्लोज फोकस करता है। ये इसकी खासियत है। और इसकी जो सबसे मेन खासियत है वो है इसके लेंस में जो ग्लासेस लगे होते हैं उसकी क्लियरिटी, ज़बरदस्त क्लियर पिक्चर देता है। और इसका जो आप अगर कहेंगे कि ये अगर हम लेंस लेना चाहें, रेंट कर, रेंट आउट करना चाहें तो क्या रेंटल पर मिलेगा, तो इसकी रेंट इस समय मुंबई में चल रहा है 30 से पैंतीस हज़ार रुपये 5 लेंस या 6 लेंस का जो किट होता है वो बिना आदमी के, यानी लेंस के जो लेके आने जाने वाला जो आदमी होता है उसका कॉस्ट अलग होता है। वैसे 30 से पैंतीस हज़ार, कई बार अगर आप अच्छे डील कर लिए तो छब्बीस सत्ताईस हज़ार में भी आपको ये लेंस मिल जाता है। तो ये टॉप प्रायोरिटी होता है, जो अच्छे सिनेमाटोग्राफर होता है वो यही लेंस की डिमांड करता है कि भाई हमको s7i ही चाहिए कुक का। लेकिन यहाँ पर यह भी सवाल उठता है कि क्या सभी अच्छे सिनेमाटोग्राफर इसी लेंस को मंगाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। ये भी डिपेंड करता है कि हर एक लेंस के अंदर कुछ क्वालिटी होता है और कोई-कोई व्यक्ति ऐसा है, कोई-कोई सिनेमाटोग्राफर ऐसा है जो दूसरे लेंस के साथ काफ़ी कंपेटेबल होता है, काफ़ी कंफर्ट जोन में रहता है, तो वो सोचता है कि भाई नया लेंस हम क्यों चुने, क्योंकि हो सकता है उसमें कुछ दिक्कत आ जाए, तो जिस लेंस से अब तक करते आए हैं उसी लेंस पर काम करें। तो इसलिए कई बार ऐसा होता है कि बहुत बड़े डीओपी भी Ultra Prime पर ही काम कर रहे हैं आज भी, जबकि वो चाहे तो प्रोडक्शन दे सकता है, कुक का लेंस भी दे सकता है, लेकिन जो इस समय पास आउट करके निकल रहे हैं, जो हॉलीवुड से आए हैं या जो एक अलग विजन रखते हैं, बड़े डीओपी होते हैं, सिनेमाटोग्राफर होते हैं, जरूरी नहीं कि उनका एज ज़्यादा हो, होता है, हो सकता है बहुत कम एज के भी डीओपी हैं जिनकी विजन बहुत अच्छा हो, जो बाहर की फिल्में देखा हो, तो वो कुक का लेंस ही पसंद करेंगे टॉप प्रायोरिटी पर, और वो बोलेंगे कि भाई हमको तो s7i ही चाहिए। और बहुत कम मात्रा में उपलब्ध है ये लेंस इंडिया में भी, तो ये इसकी बुकिंग ज़बरदस्त होता है। और इसका अगर प्राइस की बात करें तो नॉर्मल 5 लेंस का जो पैकेज आता है तो वो करीब 1 करोड़ 10 लाख से लेकर 1 करोड़ 20 लाख के बीच में आता है, और इतने में आप कुक का लेंस परचेज कर सकते हैं। और इसका हमने रेंटल जो चार्ज है वो भी मैंने आपको बता दिया, ताकि आप अगर इस पर कुछ बिजनेस करना सोचेंगे तो सोच सकते हैं। ये फुल फ्रेम लेंस है, यानी आप एट के ट्वेल्व के तक जा सकते हैं इस कैमरे पर भी। अगर आप इस लेंस को लगाते हैं फुल फ्रेम पर तो आपको कहीं से भी एजेस नहीं दिखाई देंगे, यानी वाइड एंगल पर भी आपको एजेस नहीं मिलेंगे। तो इस लेंस की बात ही अलग है। नेक्स्ट है एरी का Signature prime, यानी टॉप रेंज के जो डीओपी या सिनेमाटोग्राफर होते हैं वो एरी के Signature prime को सेकंड लेवल पर मानते हैं। अच्छा, देखिए, इसमें कई ऐसे भी डीओपी हैं जो फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं Signature prime को, लेकिन कुक के बाद अगर नंबर आता है तो एरी का Signature prime का नंबर आता है फुल फ्रेम में, क्योंकि फुल फ्रेम में इससे अच्छा आप लेंस जल्दी खोज नहीं पाएंगे। इसके वजह भी है क्योंकि ये 12 एम एम से स्टार्ट होता है, यानी इसका वाइड एंगल 12 एम एम से स्टार्ट होता है और टेली जाता है 280 तक, यानी 12 एम एम से लेकर के हर एक रेंज में आपको इसके लेंस का जो वैरायटी है आपको मिल जाता है। और इसकी ओपनिंग भी कमाल का है। इसका जो लेंस का टी स्टॉप है वो 1.8 से स्टार्ट होता है, जबकि कुक का 2 से स्टार्ट होता था, इसका 1.8 से स्टार्ट होता है और 22 तक जाता है। और इसका जो क्लोज फोकस का डिस्टेंस है वो भी काफी अच्छा रेंज है, 14 से 16 या 18 इंच तक के बीच में आपका क्लोज डिस्टेंस कवर करता है, यानी जो फोकस क्लोज डिस्टेंस में आपको बेस्ट फोकसिंग देता है वो 14 से लेके 18 के बीच में इसमें रहता है। तो ये भी कुछ अच्छा है। हाँ, कुक का सबसे बेस्ट जो चीज़ है वो है लेंस की क्लियरिटी। ये भी क्लियर लेंस है, Signature prime भी बहुत क्लियर लेंस है और इसका जो रेंट है वो कुछ कम है। ये 22,000 से 25,000 के बीच में आपको मुंबई में मिलेगा। और इसको अगर आप खरीदना चाहेंगे तो 5 लेंस का जो किट है नॉर्मल जो जाता है 135 तक एम एम का या 100 एम एम तक के बीच में जो आता है, 16 से लेके 100 या 16 से लेके 135 का, इसका जो रेंज आता है वो तकरीबन 90 से 95 लाख रुपए में आपको मिल जाते हैं। तो ये लेंस भी आपके लिए बेस्ट हो सकता है अगर आप बढ़िया लेवल का कोई सिनेमा बना रहे हैं, फिल्म बना रहे हैं, मूवी बना रहे हैं और आप इसको अगर किसी भी फुल फ्रेम कैमरे के साथ यूज कर रहे हैं जो सिनेमा कैमरा फुल फ्रेम का है रेड एरी के रेंज का, तो उस पर आप इसको यूज कर सकते हैं। थर्ड प्रायोरिटी में आता है जेसिस का Supreme prime लेंस। देखिए ये भी कमाल का लेंस है। इसका जो रेंज है वो 15 mm से लेकर के आपको 200 mm तक मिलता है, यानी वाइड एंगल आपको 15 mm का मिलेगा और टेली आपको 200 mm तक मिलेगा। 15 mm काफी वाइड होता है, अच्छा है, और ये 15 mm का बहुत लोग इंतजार कर रहे हैं। अभी ऑलरेडी 18 mm मिल रहा है, लेकिन 15 mm ऑलरेडी आ चुका है। तो 18 mm का यहाँ पर अगर आप मुंबई की बात कर रहे हैं, इंडिया की बात कर रहे हैं, तो लोगों के पास 18 mm है, लेकिन जो खरीदने वाले हैं वो थोड़ा सा इंतजार कर रहे हैं कि 15 mm यहाँ भी लॉन्च होने वाली है और 15 mm जैसे ही आ जाएगा तो 18 mm का डिमांड कम होने लगेगा और लोग मैक्सिमम वाइड जाएंगे। और ये भी फुल फ्रेम कैमरा लेंस है, यानी एट के ट्वेल्व के तक इसको आप यूज कर सकते हैं। और Supreme prime जो जेसिस तो बढ़िया लेंस बनाता ही था, पहले जेसिस और एरी एक साथ मिलकर के कई लेंसेज बनाए थे, लेकिन अब जेसिस अलग काम कर रहे हैं, एरी अलग काम कर रहा है। तो जेसिस का लेंस अगर Supreme की बात करें तो ये कम रेंज में उस हिसाब से जो एरी का है या कुक का है उससे कम कॉस्ट में बेहतरीन लेंस है। देखिए इसमें आपको एक चीज़ और बता दें कि जो इसकी ओपनिंग है, ये ओपनिंग भी आपको इसमें बढ़िया मिलता है, 1.5 से ओपनिंग मिलता है, यानी ये कुक और एरी का जो Signature prime है, इन दोनों से बेहतरीन ओपनिंग देता है। 1.5 से 22 तक जाता है, लेकिन आगे टेली लेंस जब ज़्यादा हो जाता है, 200 के करीब में हो जाता है, तब वहाँ पर थोड़ा सा बढ़ जाता है। वो 1.8 से लेके 2.2 तक की ओपनिंग से स्टार्ट होती है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन 5 लेंस का जो किट आता है नॉर्मली, उसमें आपको जो ओपनिंग मिलेगी वो 1.5 से ही मिलेगा, जिसका कि बहुत अच्छा आप यूज़ कर सकते हैं। और इस लेंस का जो रेंटल है वो तकरीबन पंद्रह हज़ार के आसपास में है, तो पंद्रह हज़ार अच्छा है। और इसका कीमत सत्तर लाख के आसपास में पांच लेंस का अगर आप किट लेते हैं तो सत्तर लाख में आपको फुल फ्रेम का बेहतरीन लेंस का आपको सेटअप मिल जाता है। तो इसके लिए भी आप सोच सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो ऊपर के टॉप लेवल के दो लेंस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं फुल फ्रेम में, तो वो आते हैं इसी लेंस पर, यानी Supreme पर आते हैं। तो Supreme लेंस भी बेहतरीन लेंस है। अब आते हैं 35 mm के लेंस के ऊपर, यानी 35 mm में जो बेस्ट लेंस है, जो लोगों का पसंदीदा लेंस है, मैं भी इसे पसंद करता हूं, वो है Master Prime. देखिए, Master Prime लेंस को पसंद करने का मेन कारण है, एक तो ये एरी का है प्रोडक्ट है, पीएल माउंट है, और इसकी जो स्टार्टिंग है 12 mm से, यानी वाइड एंगल 12 mm से स्टार्ट होता है, 150 तक जाता है। और एक चीज मैं बता दूं, 35 mm में अगर 150 का लेंस लगा रहे हैं, यानी ये काफी टेली करेगा। अगर फुल फ्रेम का 200 का लेंस जितना काम करेगा उतना ये 150 का 35 में काम करेगा, क्योंकि आप जान रहे हैं जैसे अगर आपका सेंसर साइज छोटा होता है तो आपका नैरो विजन मिलता है और उसमें आपको टेली का काम बेहतरीन मिलता है। और 12 mm है तो काफी ज्यादा वाइड एंगल भी मिल जा रहा है, तो यानी आपको लेंस की वैरायटी जबरदस्त मिल जाएगा Master Prime में। और इसकी ओपनिंग की बात करें तो इसका ओपनिंग जबरदस्त है, 1.3 से ओपनिंग स्टार्ट होता है, 22 तक जाता है। 1.3 में आप नेचुरल लाइट पर, यानी अगर आप बाहर भी जा रहे हैं, किसी रास्ते में जा रहे हैं और लैंप पोस्ट के नीचे से भी कुछ शूटिंग करना चाहते हैं, मेनली वेब सीरीज वगैरह के लिए तो बेस्ट है। अगर आपको वेब सीरीज करना है, आउटडोर में जाके शूटिंग करना है, आप ज्यादा लाइट लेके नहीं जाना चाहते, तो आप Master Prime लेंस जरूर रखिए, क्योंकि आप नेचुरल लाइटिंग पर भी थोड़ा बहुत लाइट आप यूज कर लीजिए ताकि फिल हो जाए और उस पर आप बेहतरीन आप रिजल्ट पा सकते हैं। इसका जो अगर आप कहें कि रेंटल, तो रेंट इसका तकरीबन 10,000 से 12,000 के बीच में आता है और इसका प्राइस ज़्यादा है, प्राइस 1 करोड़ के आसपास में। आप कहेंगे भाई फुल फ्रेम जब उससे सस्ते में मिल जा रहा है तो इसे क्यों लें। अभी भी 35 mm पर मैक्सिमम शूटिंग 35 mm के कैमरे पर ही हो रहा है और आने वाले 5-7 साल तक रहेगा। तो इसलिए Master Prime की डिमांड बहुत ज़्यादा है, यानी फुल फ्रेम लेंस से ज़्यादा है। कोई भी कैमरामैन जो अच्छा सिनेमेटोग्राफर है, अगर 35 पर शूट कर रहा है तो Master Prime का ही डिमांड करेगा। और वेब सीरीज के आ जाने के बाद इस लेंस की बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई है और इसका रेंज भी ठीक है, डेली आपका यूज होगा, आप कहीं पर भी नुकसान में नहीं रहेंगे अगर इस लेंस को खरीदते हैं। और रेंट आउट करना है तो बेस्ट है Master Prime लेंस का यूज करना। अब बात करते हैं 35 mm के सबसे लोकप्रिय लेंस की।
और वो है Ultra Prime लेंस। यानी किसी भी सिनेमेटोग्राफर को पूछिए तो वो Ultra Prime लेंस की बुराई कर ही नहीं सकता। उसके लिए ये लेंस ऐसा है जैसे उनको बचपन से इसी लेंस से सिखाया गया है सब कुछ करना, क्योंकि इसके जो फोकस पुलर होते हैं ये भी आपको बहुत कम रेंज में मिल जाएंगे, कम, काफ़ी कम रेट में मिल जाएंगे। और कोई भी कैमरामैन हो, अच्छे कैमरामैन हो या नए कैमरामैन हो या बहुत पुराने कैमरामैन हो जो सेलुलाइट के ज़माने के कैमरामैन हो, वो भी Ultra Prime लेंस को जानते हैं और उसको यूज़ करना भली भांति सीखे हुए हैं। तो इसलिए Ultra Prime लेंस एक तरह से आलू है, यानी हर सब्जी में पड़ने वाला चीज़। तो हर कैमरामैन किसी भी अच्छे प्रोजेक्ट में Ultra Prime लेंस यूज करते हैं। तो यहां से स्टार्ट होती है जो पांच लेंसेज मैं बताया, तो इसमें सबसे नीचे है Ultra Prime लेंस, लेकिन सबसे ज्यादा यूज होने वाला जो लेंस है पूरे इंडिया में और यूं कहिए पूरे वर्ल्ड में, तो Ultra Prime लेंस ही सबसे ज्यादा यूज हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास है, जितने भी रेंटल हाउसेज हैं तो उनके पास Ultra Prime लेंस कई सेट हैं और Ultra Prime लेंस हर जगह यूज हो जाते हैं और इसका पैसा वापस हो जाता है, क्योंकि ये 10 साल से ज़्यादा अभी आगे चलने वाला है और पिछले 30 साल से चलता आ रहा है। तो इसलिए Ultra Prime लेंस का कोई जवाब नहीं है। रेंज की बात करें तो 8 एम एम से लेके 180 एम एम तक, यानी 8 एम एम का वाइड एंगल लेंस से लेके 180 के टेली लेंस तक इसका रेंज है, यानी काफ़ी ज़्यादा रेंज है। Master Prime से भी ज़्यादा रेंज आपको, वैरायटी आपको मिल जाएंगे लेंसेज में। और बात करेंगे इसकी ओपनिंग की, तो ओपनिंग इसका 1.9 से लेके 22 तक है। हाँ, Master Prime जितना ज़्यादा ओपनिंग नहीं है, यानी बहुत लो लाइट पर काम नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप लाइटिंग के साथ काम करेंगे तो Ultra Prime लेंस बेहतर आपको रिजल्ट देगा। एक तो फोकस करना आसान होता है, हैंडल करना आसान होता है, ये टफ रफ टफ होता है, यानी आप इसको ढूंढ के यूज़ करिए तो भी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। कई साल से लोग इसको यूज़ कर रहे हैं और अभी भी कमा रहे हैं। तो ये लेंस बहुत अच्छा है। हाँ, इसका जो क्लोज जो डिस्टेंस होता है फोकस का वो कुछ ज़्यादा है, यानी दूसरे लेंसेज की अपेक्षा ज़्यादा है। यानी जब आप टेली करते हैं तो ये तकरीबन 5 फीट तक की दूरी तक क्लोज फोकस करता है, लेकिन अगर वाइड एंगल पर रखते हैं तो ये भी 14, 15, 16 से स्टार्ट हो जाता है। तो ये अलग-अलग चीज़ें हैं, इसका पूरा का पूरा रेंज आपको मिल जाएगा, इसके फॉर्मेट मिल जाएंगे। टी स्टॉप की अगर बात करें तो इसमें 1.9 से लेके 22 तक का टी स्टॉप मिल जाता है, यानी इसकी ओपनिंग भी अच्छा है, लो लाइट पर काम करता है। हाँ, इतना नहीं जितना Master Prime जितना है, Master Prime का 1.3 का टी स्टॉप मिलता है, इसमें 1.9 का मिलता है, लेकिन प्रॉपर लाइटिंग के साथ अगर आप शूट करना चाहते हैं, जैसे फिल्में शूट होती है और पिछले कई सालों से शूट होता हुआ आ रहा है, तो इसमें Ultra Prime लेंस बेस्ट होता है और अच्छा काम आपको करके दे सकता है। मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि टॉप रेंज के जो डीओपी और सिनेमेटोग्राफर हैं वो किस तरह से लेंसेज को पसंद करते हैं, यानी उनका फेवरेट लेंस कौन सा है और क्यों है।
ये इसलिए बताया है ताकि आप as a DOP, as a cinematographer, as an actor, as a producer आप समझ सकें कि किस तरह के प्रोडक्शन वैल्यू के लिए किस तरह के लेंस की इस्तेमाल होता है या आपको करना चाहिए। आप कभी भी किसी शूटिंग पर जाइए तो कैमरा का बॉडी में कौन सा कैमरा का मॉडल लिखा है इसको देखने के साथ-साथ ये भी देखिए कि उसमें लेंस कौन सा लगा हुआ है। आप इससे समझ जाएंगे कि इसका प्रोडक्शन वैल्यू क्या है या सिनेमाटोग्राफर की सोच कहाँ तक है। नमस्कार।